महापुरुषों, प्यार से कहिए धन निरंकार जी। बाबा गुरबचन सिंह जी खुद कर्मयोगी थे, जो बोलों से अधिक कर्म की भाषा की शक्ति जानते थे। आप हर पक्ष से अपने गुरसिखों को सचेत करते रहते, ताकि इनके जीवन खुद भी निखर कर सामने आए हुए सांसारिक प्राणियों के लिए भी निखार लाने में सहयोगी सिद्ध हो। ऊंचे ऊंचे खोखले बोल आपको कभी भी पसंद नहीं थे। समर्थ होते हुए भी आप ना तो खुद ऊंचे ऊंचे दावे करते और ना ही अपने गुरसिखों से ऐसी आशा करते थे। आप चाहते थे कि सत्संग में भी सच्चाई ही प्रकट किया जाए और कभी दूसरों से वाह वाह लेने के लिए खोखले बोल ना बोले जाएं। ऐसी ही एक घटना है। दिवाली का दिन था और निरंकारी कोठी के आंगन में विशेष सत्संग का आयोजन किया गया था। इस खुशी के अवसर पर काफ़ी रंगारंग कार्यक्रम होता रहा। इसी का एक अंग कवि दरबार भी था। हर कवि ने अपनी कविता बोलकर सतगुरु और साध संगत का भरपूर आशीर्वाद प्राप्त किया। इसी दौरान एक महात्मा ने भी कविता पढ़ी, जिसमें उन्होंने कहा कि धन दौलत, संतान सुख, व्यापार व प्रसिद्धि आदि मांगे गए हैं, मगर मेरी मांग इन मांगों में नहीं है। मुझे तो केवल निरंकारी परिवार का प्यार चाहिए। सत्संग का भोग पड़ गया। शाम को महात्मा जी नमस्कार करने आए तो निरंकारी राजमाता जी ने उन्हें सचेत करते हुए कहा कि पूर्ण समर्थ सतगुरु से प्यार के साथ साथ धन दौलत भी मांगनी है। यदि धन दौलत नहीं चाहिए तो फिर सेवा कैसे करोगे? क्या सचमुच ही इज्जत, मान, संतान, सुख, आराम नहीं चाहिए, या केवल कविता को कविता की तुकबंदी समझकर सच्चे दरबार में पेश कर दिया गया? मेरी तरफ देखो, मैं मांगने का ढंग भी बताती हूँ कि मांग कैसे मांगो। सुख सारे दुनिया दे पा दे मेरी झोली विच, फिर भी मिलाए रखी संतां दी टोली विच। आपने भी इसी तरह ही मांग मांगनी है। दिन बीतते गए, महात्मा जी की आर्थिक हालत पतली होती गई। लगभग एक साल बीत गया, घर में संतान भी नहीं हुई। अब महात्मा जी को राजमाता जी के वचन याद आए। वह बार बार चाह रहे थे कि हुजूर बाबा जी से क्षमा मांगी जाए।
लेकिन जब भी वह ऐसा करने का प्रयास करते तो हुजूर किसी अन्य महात्मा के साथ बातचीत करने लग जाते या आगे चल पड़ते। एक दिन हुजूर वर्कशॉप में किसी कार्य में व्यस्त थे। एक महापुरुष यमुना नगर से नमस्कार करने के लिए आए। तो ही आप वर्कशॉप पे गेट के पास पहुँचे तो उस महापुरुष ने आप जी के पावन चरणों पे शीश रखकर नमस्कार की और साथ ही कहने लगे, दास को और कुछ नहीं चाहिए, धन दौलत किसी वस्तु की ज़रूरत नहीं, केवल आपका प्यार ही मिलता रहे। आपने एकदम फरमाया, अच्छा तुझे भी कुछ नहीं चाहिए? हुजूर के मुखारबिंद से नाम सुनते ही महात्मा जी ने आँसू भरी आँखों से चरण छुए तो आप जी ने प्यार से आशीर्वाद भरा हाथ पीठ पर रखा और फरमाया, सच्चा पातशाह सब ठीक करेगा। दातार के चरणों से अपनी भूल माफ़ करवाई और उस महापुरुष को भी सचेत किया कि कभी ऐसी मांग मत मांगो कि बाद में पछताना पड़े। अगले रविवार सत्संग में हुजूर ने स्वयं स्टेज सेक्रेटरी से महात्मा जी को कविता बोलने का समय देने के लिए कहा। महात्मा जी ने संगत के सामने खड़े होकर अपनी आप बीती सुनाई और कविता भी पढ़ी। इस घटना से स्वयं ही अनुमान लगा सकते हैं कि आप किस प्रकार संतुलित जीवन व सर्वपक्षीय खुशियाँ प्रदान करना चाहते थे। प्यार से कहिए धन NIRANKAR JI.